Signum function ये एक और एक्सटेंडेड वर्जन है आपका मॉड्यूलस फंक्शन और आपके जिसे आप कहते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन की एक अलग मॉडिफाइड वर्जन का। आज इसे हम एक्सप्लोर करेंगे और इस पर बेस्ड क्वेश्चंस के साथ इसे भी अच्छे से समझेंगे। I hope आप जानते हो आपकी IIT-JEE Mains और जे डबल ई एडवांस्ड मैथमेटिक्स की तैयारी करवाई जा रही है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री खत्म कर दी है, जहां पर हमने पॉइंट यानी Cartesian system, straight lines, pair of straight lines, her hyperbola, circle, ellipse, parabola, ये सब कुछ कवर कर लिया है। यहाँ relations and functions आपका फर्स्ट चैप्टर शुरू हुआ है। इसमें हम अब आ चुके हैं signum function. हम हर एक फंक्शन का अच्छे से डिटेल्ड डिस्कशन करें और आप जानते होंगे हम एक 100% free of cost quality online education platform है किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। I hope आपको ये पता है कि इसमें हम सारे चैप्टर्स, पूरा सिलेबस टेक्निकली, हर एक कंसेप्ट, उन्हें एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करना, असाइनमेंट क्वेश्चंस आपके लिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो, एंड then practice questions के थ्रू आपको हर एक वैरायटी के क्वेश्चन का एक्सपोजर देना और फाइनली उस चैप्टर को, हर एक चैप्टर को कल्मिनेट करना उसमें पूछे गए, उससे पूछे गए जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ। और बिल्कुल आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। आज जो हमारी बात निकल कर आ रही है signum function की, अगर मैं डेफिनेशन आपको समझाने की कोशिश करूं तो एक बेसिक सा आइडिया है, आप समझने की कोशिश करिए। जैसे कि अगर मैं एक, एक, एक खास एक स्पेशल कैटेगरी का फंक्शन लेता हूं, जैसे कि जैसे मैं कुछ इस तरीके से डिफाइन करता हूं, mod x upon x. Now you tell me, आप इससे क्या समझ पा रहे हो? पहली बात तो इसे कहा जाता है signum function. स्पेसिफिकली इस फंक्शन को हम कहते हैं signum function. Signum of x, हम इसे कैसे रीड करते हैं? हम इसे रीड करते हैं सिग्नम ऑफ एक्स। अब आप किसी भी फंक्शन का सिग्नम ले सकते हैं, जैसे कि मैं किसका ले रहा हूँ सिग्नम, मैं ले रहा हूँ सिग्नम ऑफ एक्स का। अब किसी भी फंक्शन का सिग्नम ले सकते हैं, मतलब क्या? किसी भी फंक्शन का सिग्नम लेने का मतलब है उस फंक्शन का मॉड्यूलस अपॉन that function. जैसे अगर मैं एक्स का सिग्नम ले रहा हूँ तो एक्स का मॉड अपॉन एक्स। इसकी परिभाषा को क्या मैं थोड़ा और बेटर कर सकता हूँ, इसकी डेफिनेशन को क्या और बेहतर बनाया जा सकता है? इस signum function की परिभाषा में थोड़ा सा एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि ये एक्चुअली अगर इसे देखा जाए तो यहाँ आप कहेंगे कि सर इस फंक्शन की डोमेन में ज़ीरो तो आ ही नहीं सकता है। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि अगर x ज़ीरो हो जाता है, if x happens to be zero in that case, आप प्रॉब्लम समझ पा रहे हो, डिनोमिनेटर में ज़ीरो हो जाएगा, तब ये डिफाइन नहीं होगा। तो सिग्नम को थोड़ा सा ना मॉडिफाई किया जाता है, सिग्नम को थोड़ा तोड़ा जाता है, सिग्नम को थोड़ा एक अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज्ड डेफिनेशन दी जाती है। और वो डेफिनेशन क्या कहती है? That definition says कि आप याद रखिए कि आपका ये जो एक्स है, आपका ये जो एक्स है जो ज़ीरो होने पर प्रॉब्लम क्रिएट करता है, हम उसको हटा देते हैं। हम उसको कैसे हटाते हैं? हम कहते हैं कि जब जब आपका x ज़ीरो होगा तब तब आप एक काम करिएगा, इस फंक्शन को ज़ीरो की तरह ट्रीट कर लीजिएगा। हमने एक स्पेशल, एक स्पेसिफिक डेफिनेशन उसे दी है जो signum function है आपका। और जब जब आपका x ज़ीरो ना हो, जब जब आपका x ज़ीरो ना हो, मतलब या तो ज़ीरो से बड़ा होगा या ज़ीरो से छोटा होगा, लेकिन जब जब आपका x ज़ीरो ना हो तब आप क्या करिएगा, इन दैट केस जब जब आपका x ज़ीरो ना हो, in that case you treat it as mod x upon x. Did you all get that? Point बड़ा सिंपल सा है कि अगर x ज़ीरो है तो signum function ज़ीरो हो जाता है, और अगर x ज़ीरो ना हो तो signum function कहता है जिस भी एक्सप्रेशन का आप सिग्नम लेते हैं उस एक्सप्रेशन का सिग्नम, है ना, मैं इसे और स्पेसिफिकली लिख देता हूँ, जिस भी एक्सप्रेशन का आप सिग्नम ले रहे हैं, है ना, ये मैं थोड़ी स्पेलिंग में गड़बड़ कर रहा हूँ, सिग्नम, है ना, शॉर्ट में उसे आप ऐसा लिख लेते हैं, जैसे मैंने x का सिग्नम लिया, that means absolute value of x upon x. और आई होप मैं अगर इसे थोड़ा और रिफाइन करूँ आपके लिए तो क्या इसकी डेफिनेशन को और बेहतर बनाया जा सकता है। Sir mod x upon x कैसा होगा आप मुझे बताएँ। मॉड एक्स जब x ज़ीरो नहीं है तो दो केस बनेंगे। क्या केस बनेगा सर? अगर इसकी परिभाषा को थोड़ा और बेटर वर्जन, एक बेटर फॉर्मेट दिया जाए तो मैं इस तरफ लिख रहा हूँ, I hope that doesn't bother you all. Sir x जब पॉजिटिव है तब क्या होगा आप ये बताओ, आप खुद सोचो। जब जब x पॉजिटिव है, जब जब x ग्रेटर देन जीरो है तो mod x will be opened as x and x upon x will give you one. That's why मैं कह रहा हूँ ये वन होगा। जब जब आपका x ज़ीरो है तब आप कह दे रहे हो सर ये ज़ीरो है, और जब जब x आपका नेगेटिव है, आप खुद सोचो जब x ज़ीरो नहीं है यानी जब x नेगेटिव है मैं मान लेता हूँ, तो mod x will be opened as minus x and minus x upon x will be read as minus one. क्या ये बात आपको समझ आ रही है? यानी signum function की एक अंडरस्टैंडिंग आई होप आप बिल्ड कर पा रहे हो। इस तरीके से हम करेंगे। कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट, कोई परेशानी आई होप नहीं है। विद दैट अगर मैं यहाँ से चीज़ें आगे बढ़ाता हूँ, यहाँ से चीज़ें अगर और आगे लेकर जाएँ तो क्या समझ में आ रहा है भाई? signum function को थोड़ा और डिटेल्ड मैनर में पढ़ते हैं। एफ ऑफ एक्स आपने सिग्नम लिया जो कि आपने एक्स का सिग्नम लिया और उसे वो कहते हैं वन, जीरो और माइनस वन। जीरो तब जब एक्स जीरो हो, एक्स जब पॉजिटिव तब वन, और एक्स जब नेगेटिव हो तब माइनस वन, है ना। मॉड एक्स अपॉन एक्स, इसे हम ऐसे भी रीड कर पा रहे हैं जो हमने थोड़ा उल्टा यहाँ पर बना लिया है कि इसे जब जब x ज़ीरो ना हो तब आप इसे मॉड एक्स अपॉन एक्स लीजिए, और यही सिग्नम की एक्चुअल परिभाषा है। और जब जब x ज़ीरो हो तब आप उस फंक्शन को ज़ीरो की तरह ट्रीट करिए, है ना। और अगर डोमेन को लेकर बात करूँ तो ऑल दो कहने को कोई ये कहता कि सर ज़ीरो अलाउड नहीं है, पर हमने उस फंक्शन को रिफाइन किया, थोड़ा डिफाइन किया। हमने कहा कि आप ज़ीरो भी ले लो, जब आप x की वैल्यू ज़ीरो लोगे तो इसे कहना ज़ीरो। वो मैं ज़ीरो यहाँ रखकर नहीं ला रहा हूँ, वो मैंने स्पेसिफिकली एक्सप्लिसिटली उसे डिफाइन किया है कि जब जब x ज़ीरो हो तो ये ज़ीरो होगा, और अगर x ज़ीरो नहीं है तो वो ये होगा। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं x की कोई भी वैल्यू ट्राई कर सकता हूँ, मैं हर एक वैल्यू ट्राई कर सकता हूँ। Just give me a second, यहाँ पर ना ये पार्ट मैं यहाँ पर आपका ये जो पार्ट है ये थ्री नहीं होगा, वो क्लोज, उस ब्रैकेट को वो क्लोज करना चाह रहे हैं, तो इस तरीके से आपका ये जो ब्रैकेट होगा ये क्लोज होगा। मैं इसको आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ कि डोमेन को लेकर तो हम सॉर्टेड हैं सर कि domain could be anything, all the real numbers, लेकिन अगर मैं रेंज की बात करता हूँ तो range is going to be what sir? तीन ही वैल्यूज होंगी, कौन कौन? इधर जीरो, माइनस वन और one for all the values of x. अगर आप जीरो रखते हो तो जीरो, नेगेटिव रखते हो तो माइनस वन और पॉजिटिव रखते हो तो वन। कोई परेशानी? आई होप ये पॉइंट बड़े अच्छे से साफ तौर पर समझ आ रहा है, है ना। So the graph of the function is shown in the following figure. अब आप खुद सोचो कि क्या इसे देखकर मैं ग्राफ बना सकता हूँ। I hope you all are clever enough to draw the graph of this function in a very simple fashion. Sir बताओ ग्राफ कैसे बनेगा? देखो अगर ये वाई एक्सिस है and if this happens to be x axis, beautiful है ना, एक ही बार में स्ट्रेट लाइन है ना, this is like miracle for us, है ना। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि जब जब x पॉजिटिव है तब क्या, तो सर जब जब x आपका पॉजिटिव है तब तब ये क्या वैल्यू लेता है, तब तब ये वैल्यू लेता है वन, है ना। और जब जब x आपका नेगेटिव है तब तब ये क्या वैल्यू ले रहा होता है, तब तब ये वैल्यू ले रहा होता है माइनस वन। और जब x ज़ीरो होता है ये तब क्या वैल्यू ले रहा होता है, तब ये ज़ीरो होता है। तो x के ज़ीरो होने पर ये ज़ीरो और x के ज़ीरो से बड़ी होनी वैल्यू पर ये वन और x की ज़ीरो से छोटी वैल्यू पर वैल्यूज़ पर ये माइनस वन। तो इस तरीके से जो डॉटेड लाइन से और ये जो एक सिंगल डॉट से आपको जो ग्राफ दिखाने की कोशिश की गई है, ये ग्राफ आपका सिग्नम ऑफ एक्स आपके इस फंक्शन का क्या है, ग्राफ। क्या ये आई होप पॉइंट आप सभी को समझ आ रहा है? आप खुद सोचो ना, जब जब x की पॉजिटिव वैल्यू ट्राई करेंगे तो वन, जब जब x की नेगेटिव वैल्यू ट्राई करेंगे तो माइनस वन, और जब x जीरो होगा तो जीरो, सॉर्टेड। तो ये आपका रहा किसका ग्राफ भाई, आपके सिग्नम ऑफ x का। क्या ये परिभाषा एक स्पष्ट तौर पर, साफ तौर पर क्लियर है? कोई परेशानी, कोई डाउट? यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो थोड़ी और क्लैरिटी लेते हैं और चीज़ें हम समझते हैं इस ग्राफ के थ्रू, जिसमें मेरे ख्याल से आपको कोई परेशानी नहीं होगी कि सर x के पॉजिटिव होने पर पॉजिटिव, x के मतलब वन, x के नेगेटिव होने पर माइनस वन और x के जीरो होने पर zero. From here when you proceed further, इस तरीके से आप किसी भी फंक्शन का सिग्नम ले सकते हैं। आई रिपीट माय स्टेटमेंट, जैसे अभी हमने x का सिग्नम लिया था तो that was mod x upon x, लेकिन अगर मैं किसी भी फंक्शन का सिग्नम लेना चाहूँ, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको थोड़ी सी क्लैरिटी देना चाहूँ, जैसे कि मान लो कल को मुझसे कोई कहता है कि आप सिग्नम ले लो सर किसका, आप सिग्नम ले लो लेट्स से एक्स स्क्वायर का, तो कैसे लेंगे एक्स स्क्वायर का सिग्नम? बड़ी साफ बात है, गौर से सुनिएगा। इसकी डेफिनेशन दो पार्ट्स में पहले तो ब्रेक करिए। एक तो बिना कुछ सोचे समझे लिख दो जीरो, जब जब x क्या हो zero, and whenever x is not zero, whenever x is not zero आप इसे क्या लिखेंगे, आप इसे लिखेंगे mod of x square upon x square. क्या ये बात आप समझ पा रहे हो? कोई परेशानी तो नहीं है? I hope you are getting it कि किसी भी एक्सप्रेशन का सिग्नम लिखने का तरीका है, इसे आप चाहें तो और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, doesn't matter much, but did you all understand कि किसी भी फंक्शन का सिग्नम कैसे लिया जाता है? और यही बात आपको यहाँ पर लिखकर उसने समझाने की कोशिश की है that any function, for any function the signum of it is going to be mod of that function upon that function for all the values of fx, for all the values of fx, है ना। जैसे कि मैं इसको थोड़ा करेक्ट करता हूँ, यहाँ पर इस बात को प्लीज समझना, यहाँ पर इस बात को प्लीज थोड़ा अच्छे से समझना कि जब जब आपका एक्स स्क्वायर क्या ना हो, जब जब आपका एक्स स्क्वायर जीरो ना हो, है ना, एफ ऑफ एक्स जीरो ना हो, और जब जब आपका एक्स स्क्वायर जीरो हो, अब एक्स स्क्वायर के जीरो होने का मतलब, मतलब एक्स का जीरो होना, है ना, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर को जीरो नहीं होने का मतलब, मतलब एक्स का कुछ भी हो जाना, मतलब जीरो को छोड़कर कुछ भी, है ना, तो x could be anything, x could be anything except for zero. क्योंकि सर आई होप इससे आप इसको और इससे आप इसको रिलेट कर पा रहे हो, I need not explain this part, है ना, क्योंकि अब एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आप बिल्ड कर चुके हैं। क्या यहाँ तक चीज़ें समझ आ रही हैं? विद दैट अगर हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं, यहाँ से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो भाई ये क्या लिखा हुआ है, आपको ये वेरीफाई करने को कह रहा है कि आप बताओ x of मतलब x times signum of x times signum of x is going to be x. Now how do we do that, how do we achieve that? मैं step by step process follow करूंगा। मैं फर्स्ट पार्ट से शुरू करूंगा कि x of signum of x क्या होगा। तो देखो पहले तो सर सिग्नम ऑफ x बताओ, मैं इसको नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, मैं बस अभी इस पार्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, है ना। तो मैं क्या कहूँगा, मैं लिखूंगा x times signum of x क्या होता है। तो देखो आप मुझे बताओ सिग्नम ऑफ x क्या होता है। तो सिग्नम ऑफ x होता है सर वन, है ना, जीरो और माइनस वन। कब कब? जब आपका x पॉजिटिव हो, जब आपका x जीरो हो और जब आपका x नेगेटिव हो। सुन रहे हैं आप लोग? लेकिन मैं क्या ले रहा हूँ, x times signum of x, तो मैं क्या करूंगा, मैं उसमें x से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो कितना हो जाएगा x into one, x into zero and x into minus one. जिसे अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं तो क्या बनेगा, देखो भाई x जीरो और माइनस एक्स। क्या आप सब मेरे साथ हैं? तो ये क्या बन जा रहा है, x जीरो और माइनस एक्स। लेकिन सर एक मिनट, आप इसे सॉल्व नहीं कर रहे थे, आप x times signum x into signum of x, इसमें एक और सिग्नम ऑफ x आ रहा है जिसे आप सॉल्व कर रहे थे। तो सर इसे कैसे करेंगे? मेरा कहना है इसको एक बार और सिग्नम x से मल्टीप्लाई कर दो। क्या ये परिभाषा आप समझ पा रहे हो? अच्छा एक छोटी सी बात बताओ, इसको देखकर कुछ स्ट्राइक कर रहा है क्या? देखो ना आप, जब x पॉजिटिव है तो x, जब x नेगेटिव है तो माइनस एक्स, और जब x जीरो है तो जीरो। आप सुन रहे हो जो मैं कहना चाह रहा हूँ? मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ जैसे मान लो x माइनस टू है तो ये होगा माइनस ऑफ माइनस टू यानी प्लस टू। जब x जीरो है तो जीरो, और जब x लेट्स से फाइव है तो ये कितना होगा फाइव। आप सोच के देख पा रहे हो कि ये x टाइम सिग्नम x किसके इक्वल है क्या? अगर वैसे तो यहीं से आंसर, मतलब ऐसे इसे यहीं से कंटिन्यू करोगे तो भी दिख जाएगा, पर मैं एक छोटा सा कंक्लूजन देना चाह रहा हूँ कि इनकेस अगर मुझसे किसी ने पूछा होता x times signum of x, will I be able to write that as mod of x? क्या मेरे पास ये लिबर्टी है कि मैं इसे मॉड ऑफ x की तरह लिख पाऊँ? I hope you are realizing we can do that. क्यों भाई? क्योंकि क्या आप ये पॉइंट समझ पा रहे हो ना, x जीरो और माइनस एक्स, जब x नेगेटिव तो माइनस एक्स, जब x जीरो तो जीरो, और जब x जीरो से बड़ा हो तो x। ये मॉड x की डेफिनेशन है, आई होप आपको याद आ रही है। तो this can be treated as mod x as well. मतलब यही प्रॉब्लम अब मेरे लिए क्या बन सकती है, मैं अगर लिखना चाहूँ तो mod x into signum of x। क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? अब अगर मैं mod of x into signum of x को ट्रीट करना चाहूँ या ब्रेक करना चाहूँ तो उसे मैं कैसे ब्रेक करूंगा? पहले सिग्नम ऑफ x बताइए आप। Sir that is going to be again one zero and minus one. Again the definition remains same, x जब जीरो से बड़ा है, x जब जीरो है और x जब नेगेटिव है। लेकिन यहाँ पर क्या बदलाव आने हैं, यहाँ पर ये बदलाव आने हैं, गौर से सुनिएगा कि अगर मैंने इसे मॉड x से मल्टीप्लाई किया, अगर मैंने इसे कैसे मल्टीप्लाई किया मॉड x से, so here I put a mod x, यहाँ भी एक मॉड x रखा जाएगा और यहाँ भी एक मॉड x रखा जाएगा। गौर से सुनना, मॉड एक्स इंटू वन कितना भाई, mod x, mod x into zero कितना zero, and this is going to be minus mod x. तो इसे मैं क्या लिखूंगा, जीरो, और इसे मैं माइनस मॉड एक्स। अब आप खुद समझना बात को ध्यान से सुनकर। बताओ, जब एक्स पॉजिटिव है, जैसे कि फाइव है तो फाइव का मॉड फाइव, जब एक्स जीरो है तो जीरो, लेकिन जब एक्स लेट्स से नेगेटिव है माइनस टू पॉइंट थ्री, तो माइनस टू पॉइंट थ्री का मॉड टू पॉइंट थ्री, लेकिन उसका नेगेटिव माइनस टू पॉइंट थ्री। मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ एक्स की जो भी आप वैल्यू रख रहे हो, ये एक्सप्रेशन वापस आपको वही वैल्यू रिटर्न कर रहा है। तो शैल आई से x times, sorry, mod x times signum of x technically x के ही इक्वल आ रहा है। मतलब मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ अगर x times signum of x जो कि मॉड x है, अगर इसमें एक बार और सिग्नम ऑफ x से मल्टीप्लाई किया तो आपको क्या रिटर्न करता है, वो आपको रिटर्न करता है x। क्या ये वेरिफिकेशन, क्या एक बेसिक सा आइडिया जो कि आपको signum function समझाने के लिए रखा गया था, बहुत क्लियरली, बहुत साफ तौर पर समझ आ रहा है। I hope एक बेसिक सी डेफिनेशन है जिसमें कोई परेशानी या डाउट आपको नहीं है। विद that थोड़ी और क्लैरिटी लेते हैं, जैसे कि ये वाला सवाल क्या कह रहा है वो, फॉर द फॉलोइंग फंक्शंस, ये आपको एक फंक्शन दिया जा रहा है, इसकी पीस वाइज डेफिनेशन आपको लिखनी है और इसका ग्राफ ड्रॉ करना है। इसका क्या ड्रॉ करना है, ग्राफ। मैं कहूँगा बताएं अगर इसका आप ग्राफ बना लोगे ना तो पीस वाइज डेफिनेशन लिखना बहुत आसान हो जाएगा। पर एनीवे अगर आपको ग्राफ बनाने को ना कहा जाए और अगर आपको डायरेक्टली पीस वाइज डेफिनेशन लिखनी है तो वो भी आप लिख सकते हो, टोटली अप टू यू, है ना। जैसे पहले मैं अगर इसकी पीस वाइज डेफिनेशन लिखता हूँ तो क्या आएगी सर, देखो signum of log of x लिखना है आपको, आपको क्या लिखना है, सिग्नम ऑफ, है ना, log of x at base e। अब परिभाषा क्या है सर, किसी का भी सिग्नम लेने का मतलब है दो पार्ट्स में ब्रेक कर देते हो आप, mod of that function upon that function और जीरो। तो mod of that function upon that function क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सर मॉड ऑफ कितना, लॉग एक्स, है ना, अपॉन कितना, लॉग एक्स। सुन रहे हैं आप लोग? और एक केस में वो क्या होगा, जीरो। अच्छा बाय द वे ये कब होता है सर, ये तब होता है जब आपका लॉग एक्स क्या हो, जब आपका ये जो फंक्शन है ये आपका नॉट इक्वल टू जीरो हो। सुन रहे हैं आप लोग? और ये कब होता है सर, ये तब होता है जब आपका लॉग एक्स जो है, जब आपका लॉग एक्स जो है वो क्या हो, वो आपका जीरो हो। आप सुन रहे हैं क्या? अच्छा कुछ और छोटी मोटी बातें मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि इसे थोड़ा और ब्रेक कर सकते हैं क्या सर? ये तो आपने सिग्नम लिख दिया, इसे आप थोड़ा और क्लियर करो ना, मतलब ये तो हम ही कर सकते हैं, तो signum function ही क्या देगा। आपने इसमें नया क्या किया, आपने इसमें अलग और स्पेशल क्या किया? Can it be simplified further? Yes, we all can simplify it further, but how और इन what terms, और ये क्या कॉन्टेक्स्ट बनेगा, जरा इस पर बात करते हैं। सर लॉग की कौन सी वैल्यू, मतलब किस वैल्यू का अगर मैं लॉग लूँ तो वो जीरो होता है? मेरे ख्याल से x की अगर वैल्यू वन हो, क्योंकि log of one at any base is always zero, so shall I put one here? तो लॉग ऑफ x जब कह रहा है वो, लॉग ऑफ x जब कह रहा है वो जीरो है, यानी वो क्या कहना चाह रहा है कि x जब क्या है वन। और दूसरी बात, लॉग ऑफ x जीरो ना हो, मतलब x क्या ना हो भाई, जब जब आपका x क्या ना हो वन ना हो, जब जब x क्या ना हो भाई, जब जब आपका x वन ना हो। क्या डेफिनेशन आप सभी को समझ आई? लेकिन इसमें भी चीज़ें थोड़ी सी तोड़ मरोड़ कर पेश की जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। अब मैं इसे थोड़ा और ब्रेक करता हूँ। सर जब x आपका वन से बड़ा है, जब x आपका वन से छोटा है, जब आपका x वन है, इसको लेकर और क्लैरिटी पता है कौन देगा? लॉग का ग्राफ। मैं आपके लिए लॉग का ग्राफ बनाने की यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ, गौर से सुनिएगा। ये रहा मान लो वाई एक्सिस, है ना, let's say this is your x axis.
अब अगर मैं लॉग का ग्राफ बनाता हूँ तो I hope you all remember ये आपका लॉग का ग्राफ होता है जो कि आपका वन पर क्या होता है, zero. I hope you all know that, है ना। और साफ बात है सर, आपका जो लॉग एक्स फंक्शन है, है ना, वो आपके एक्स की वैल्यू जब वन से बड़ी होती है तो वो क्या होता है, पॉजिटिव, और जब जब आपकी एक्स की वैल्यू वन से छोटी होती है तब वो क्या होता है, वो नेगेटिव। आई होप आप समझ पा रहे हो ये पॉइंट, है ना। इससे, इससे मैं क्या कंक्लूजन दे पा रहा हूँ, आई होप आप देख पा रहे हो कि अब मैं इसकी डेफिनेशन को और अगर रिफाइन करता हूँ और अगर इसको रिफाइन करता हूँ तो मैं क्या कहूँगा, इसको बहुत साफ लैंग्वेज में लिखा जा सकता है सर कि सिग्नम ऑफ, है ना, signum of what, log of x at base e, है ना। साफ साफ दिख रहा है सर, जब जब आपका x वन से बड़ा है तो लॉग x क्या होता है, पॉजिटिव, तो something positive on that same value will give you one, है ना। जब x आपका वन है तो लॉग x ज़ीरो हो जाएगा, मतलब हम उसे ज़ीरो ही रखेंगे। और जब आपका x क्या है, लेस देन वन, तो आई होप आपको दिख रहा है जब जब आपका x वन से छोटा है, जब जब आपका x वन से छोटा है, by the way in case of log, in case of log क्या आप x को ज़ीरो से छोटा कर सकते हैं? आई होप आप रियलाइज कर रहे हो कि सर x को ज़ीरो से छोटा मत करना वरना गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि अगर मैंने x को ज़ीरो से छोटा किया तो आप लॉग के अंदर x, आई होप डेफिनेशन ये थी ओरिजिनल, राइट। तो लॉग के अंदर वन जीरो से छोटी वैल्यूज पास करने का स्कोप ही नहीं है, क्योंकि जीरो भी नहीं कर सकते, है ना, जीरो से बड़ी ही वैल्यूज रखते हैं। तो शैल आई से यहाँ पर जब आप वैल्यूज रखेंगे तो आप इसको रिस्ट्रिक्ट करेंगे जीरो से वन तक। Did you all get that? और उस केस में ये माइनस वन होगा। तो सिग्नम एक्स का जो भी डोमेन रहता हो, सिग्नम ऑफ लॉग एक्स का डोमेन सॉर्टेड है। कौन डिसाइड करेगा वो? लॉग का domain. Did you all get that? अब अगर मैं आपको इसका ग्राफ बना के समझाने की कोशिश करूं, ऑल्दो वो ग्राफ आप वहां भी बना सकते थे, बट अगर चूंकि यहाँ पर अगर थोड़ी सी क्लैरिटी चाहिए तो मैं इसको स्पष्ट तौर पर इस तरीके से बनाऊंगा। मुझे बताओ, आपके पास तीन पॉइंट्स हैं, कौन कौन से? जीरो से वन, वन और वन से बड़ा, है ना। तो ये मान लो जीरो है, यहाँ पर वन है और वन से बड़ी सारी वैल्यूज हैं। तो जब ये जीरो से वन है, जब ये जीरो से वन है तब इसकी क्या वैल्यू है सर? जब ये जीरो से वन है तब इसकी वैल्यू है माइनस वन। तो शैल आई से जीरो से वन में इसकी क्या वैल्यू होनी चाहिए? जीरो से वन में इसकी जो वैल्यू होनी चाहिए वो होगी क्या भाई? माइनस वन। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? अच्छा सर, वन पर क्या है? जीरो, और वन से बड़े होने पर क्या होगा? वन से बड़े होने पर ये होगा आपका इन्फिनिटी तक सारी वैल्यूज, मतलब एक्स की सारी इन्फिनिटी तक वैल्यूज के लिए वन होगा। जैसे कि मैं थोड़ी और क्लैरिटी से समझाना चाहूँ, ये वन है और ये माइनस वन है। तो जब ये क्या रहा, जब ये जीरो से वन तक गया, जब ये जीरो से वन क्या गया एक्सक्लूडिंग जीरो, तब ये क्या रहा? माइनस वन। जैसे ही ये वन हुआ उस केस में क्या हो गया भाई? वन पर ये क्या हो गया? जीरो। आई होप आप सुन रहे हो। और वन से बड़ी सारी वैल्यूज के लिए, एक्स की वन से बड़ी सारी वैल्यूज के लिए क्या रहा? वन। तो ये इसका ग्राफ है, ये इसका ग्राफ है। क्या आप सुन रहे हो? मैं आपसे एक छोटी सी बात कहना चाह रहा हूँ कि ये ग्राफ आप लॉग के ग्राफ को देखकर भी बना सकते थे। सीधी सी बात है, गौर से सुनना, सिंपल सा पॉइंट है। पॉइंट क्या है सर, आप बताओ लॉग एक्स कब नेगेटिव है? तो सर वन से छोटी वैल्यूज के लिए लॉग एक्स नेगेटिव है। तो मान लो यहाँ कहीं लेट्स से माइनस वन रहा होगा, तो इन सारी वैल्यूज़ के लिए, है ना, वन से वन से छोटी सारी वैल्यूज़ के लिए ये क्या रहेगा, माइनस वन। और वन से सारी बड़ी वैल्यूज़ के लिए, वन से सारी बड़ी वैल्यूज़ के लिए ये वन है आपका, है ना, यहाँ पर वन से सारी बड़ी वैल्यूज़ के लिए ये क्या रहेगा, वन। तो यही ग्राफ यहाँ भी आप बना सकते हो। आई होप पॉइंट आप समझ पा रहे हो कि चीज़ें कैसे सोचनी है और signum function कैसे ड्रॉ होता है और किसी भी फंक्शन का सिग्नम आप ले सकते हैं किस तरीके से। बस ये आइडिया आपके ब्रेन में मैं फीड करना चाह रहा हूँ। Did you all get that? Let's proceed further and get some more clarity ताकि चीज़ें और अच्छे से समझ आ सकें, समझी जा सकें। जैसे find the range of the following, तो इस एक्सप्रेशन की रेंज हमें निकालनी है। मेरा कहना है एक एक करके करते हैं सर, इस वाले पार्ट से शुरू करते हैं। वो क्या लिख रहे हैं, सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर। मेरा कहना है सर सिग्नम अगर पिक्चर में आ रहा है तो रेंज को लेके क्या है, परेशानी खत्म हो गई कि आपका एक्स स्क्वायर जो होना चाहिए वो या तो क्या होगा जीरो या फिर नॉट जीरो। लेकिन एक बात सुनना आप ध्यान से, गौर से सुनना, जब हमने यहाँ पर एक्स स्क्वायर को डिफाइन किया था, जब हमने यहाँ पर एक्स स्क्वायर को डिफाइन किया था तो इसी डेफिनेशन को मैं थोड़ा एक्सटेंड करता हूँ, ये वही है, पर यहाँ पर आई होप आप समझ पा रहे हो चीज़ों को कि एक्स स्क्वायर का नॉट जीरो होना मतलब क्या है और इससे हम क्या क्या कंक्लूजन निकाल पा रहे हैं। ज़रा इसी बात पर बात करते हैं ना। आई होप आपको सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा है जो वो यहाँ पर आपको कहकर समझाने की कोशिश कर रहा है। तो पहले हम इसी पार्ट से शुरू करते हैं, सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर, है ना, ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं शुरू करता हूँ क्या सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर की डेफिनेशन से, तो आप मुझे बताएं आप क्या लिखेंगे। आई होप सॉर्टेड है कहानी। क्या होगा sir, mod of x square upon x square. I hope आपको दिख रहा है, अगर कंफ्यूजन है तो मैं लिख देता हूँ mod of x square upon x square. कब कब, जब आपका एक्स स्क्वायर क्या ना हो, जब जब आपका एक्स स्क्वायर जीरो ना हो, और ये सिंपली क्या होगा जीरो, जब जब आपका एक्स स्क्वायर क्या होगा जीरो। लेकिन सर इस परिभाषा को और सिंपल करने की आवश्यकता है, इस परिभाषा को थोड़ा और बेहतर बनाया जा सकता है। तो इसके सिंप्लीफिकेशन में मुझे क्या स्कोप दिख रहा है, आप मुझे एक छोटी सी बात बताओ कि एक्स स्क्वायर जो होगा आपका वो कैसा होगा। सर एक्स स्क्वायर तय बात है वो हमेशा पॉजिटिव होगा, मतलब एटलीस्ट नॉन नेगेटिव होगा टू बी मोर स्पेसिफिक। तो उससे मैं एक्स को लेकर अपना क्या ओपिनियन रखता हूँ, मेरा एक्स कैसा होगा। क्या आप मुझे एक्स को लेकर थोड़ा आइडिया दे सकते हैं कि जब एक्स स्क्वायर आपका इस तरीके से बिहेव कर रहा है कि वो या तो जीरो है या नॉन जीरो है, तो एक्स कैसा हो सकता है? तो मैं कहूँगा एक्स कुछ भी हो सकता है सर, एक्स डिपेंड्स, कुछ भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर समझो आप बात को, यहाँ पर आप बात को समझो, क्या ये एक्सप्रेशन आपको कभी माइनस वन दे सकता है? I hope you are listening to what I am trying to convey. जैसे मैं आपको कुछ वैल्यू समझाने की कोशिश करता हूँ, इसको सिंप्लीफाई मत करो, यहीं पर सोचो। जैसे मैं x की value for example minus one ले लेता हूँ, मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जैसे कि x की कोई वैल्यू लेट्स से मैं माइनस वन ले लेता हूँ, तो अगर मैंने यहाँ माइनस वन रखा भी है ना, अगर मैंने यहाँ पर माइनस वन रखा भी, तो ये माइनस वन का मॉड, माइनस वन के स्क्वायर का मॉड यानी वन, और माइनस वन का स्क्वायर वन, तो वन अपॉन वन वन ही रहेगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर इस बार एक्स नेगेटिव भी रहा इस बार x नेगेटिव भी रहा तो ये आपको वन ही देगा। Do you all get that? That's what I am trying to make you understand. Point is quite simple, please always remember this कि आपका चूंकि एक्स स्क्वायर जो है वो जब जीरो नहीं होता है तो एक्स स्क्वायर, एक्स के पॉजिटिव या नेगेटिव दोनों ही होने पर एक्स स्क्वायर आपका हमेशा पॉजिटिव होता है। तो this is going to be positive upon positive, this is never going to be negative. इसलिए इनको थोड़ा सा क्रूशियली और टेक्निकली देखने की जरूरत है। That's why it will never be minus one. आप ला ही नहीं सकते क्योंकि वन और माइनस वन ये बनाते थे ना, ये जीरो तो सॉर्टेड था हमारा। तो मेरा ये कहना है इसका डोमेन चाहे एक्स की सारी रियल वैल्यूज, अगर आप मुझसे पूछें डोमेन तो मैं कहूँगा सर एक्स की सारी रियल वैल्यूज आप रखो, क्या परेशानी है, जीरो पर जीरो है नेगेटिव वैल्यूज पर और पॉजिटिव वैल्यूज पर, ये डेफिनेशन है। पर अगर मैं इसकी रेंज की बात आपसे करूँ तो रेंज में आप क्या कहोगे? रेंज में आप कहेंगे कि सर जीरो तो मिल रहा है, माइनस वन नहीं मिल रहा है, क्योंकि आप बना के बता दो मुझे माइनस वन। अब आप ये मत कहना sir x square greater than zero हो तो वन और एक्स स्क्वायर नेगेटिव हो तो क्या हो जाएगा माइनस वन। और इसीलिए मैं इस डेफिनेशन को आपसे करेक्ट करवाना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर इस डेफिनेशन में ये करेक्शन आएगा कि आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे कि एक्स जब जीरो ना हो तो ये परिभाषा होगी, और इसे वन और माइनस वन में ब्रेक नहीं कर सकते क्योंकि एक्स चाहे पॉजिटिव या नेगेटिव ये आपका हमेशा वन रहेगा। क्या अब आपको सिग्नम और क्लियरली समझ आ रहा है कि इस केस में ग्राफ कैसा बनेगा? और अगर आपको क्लैरिटी चाहिए ना तो देखो मैं ग्राफ के थ्रू भी समझाने की कोशिश करता हूँ कि ग्राफ से कैसे अच्छे से आप डाइजेस्ट कर सकते हो। ये क्या लिखा है, सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर है ना। अब आप पहले एक्स स्क्वायर का ग्राफ बनाओ, आपको बहुत आराम से चीज़ें समझ आ जाएंगी कि क्यों ये ग्राफ ऐसा बन रहा है। ध्यान से देखना, बहुत सिंपल सा ग्राफ बनेगा, कोई विशेष बात नहीं होगी और आपको समझ आ जाएगा। देखो जब भी कोई सिग्नम का ग्राफ बनाने को बोलता है ना तो उसके जिस ओरिजिनल फंक्शन का ग्राफ है ना वो आपकी हमेशा बहुत हेल्प करेगा। ध्यान से सुनते जाइएगा, बहुत काम की बातें हम कर रहे हैं। जैसे कि आप मुझे बताओ एक्स स्क्वायर का ग्राफ कैसा होता है, तो सर एक्स स्क्वायर आपका एक अपवर्ड फेसिंग पैराबोला होगा, तो ये किसका ग्राफ है? ये है आपका y is equals to x square का ग्राफ। साफ बात है, बिल्कुल स्पष्ट बात है। अब आप बताओ सर ये जीरो कब हो रहा है, तो आपका ये एक्स स्क्वायर जीरो यहाँ हो रहा है, तो एक तो पॉइंट ये मिलेगा। अब मैं किसका ग्राफ बना रहा हूँ, सिग्नम एक्स का। अब एक्स स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर कभी नेगेटिव हो ही नहीं रहा है ना, आप समझ रहे हो क्या? तो एक्स स्क्वायर जीरो को छोड़ के बाकी सब जगह पॉजिटिव है, और अगर ये बाकी सब जगह पॉजिटिव है, if it is always and everywhere positive zero को छोड़कर, तो मैं कहूँगा सिग्नम ऑफ एक्स स्क्वायर भी तो हमेशा आपका वन ही होगा। आप सुन रहे हो क्या? बस जीरो पर जीरो है तो यहाँ डिफाइन नहीं होगा, पर x की ये सारी वैल्यूज पर जहां पर एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है ये वन होगा, x की इन सारी नेगेटिव वैल्यूज पर जहां पर एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है ये वन ही होगा। तो इसके रेंज में आपको जीरो और वन ही मिलेंगे। आई होप आप समझ पा रहे हो। डोमेन में मैं सारी रियल वैल्यूज रख पा रहा हूँ। So this is the graph of what, this is the graph of signum what x square. क्या आप अब चीज़ें समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, और क्लैरिटी आपको बिल्ड हो रही है कि signum function कैसे बिहेव करता है और उस पर कैसे सोचा जाता है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? जैसे और थोड़ी क्लैरिटी से सोचते हैं इस बार क्या होगा। देखो इसी बात का एक्सटेंशन है और अब आपको चीज़ें और अच्छे से समझ आएंगी। आपको यहाँ पर वापस क्या निकालना होगा, आपको इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का मिनिमा और मैक्सिमा निकालना होगा, या रादर इसकी रेंज निकालनी होगी, ताकि मैं ये जान पाऊँ कि ये कब नेगेटिव है, ये कब पॉजिटिव है और ये कब किस तरीके से बिहेव कर रहा है। जैसे देखो मैं अगर इसको थोड़ा सा ब्रेक करूँ तो ध्यान से सुनना, काम की बात है।
क्या आप मुझे उसका डिस्क्रिमिनेंट बता सकते हैं? क्योंकि देखो सर एक्स स्क्वायर, मैं अभी फिलहाल किसी और बात पर बात नहीं कर रहा, मैं बस इसे देखना चाह रहा हूँ x square minus two x plus three ये एक कैसा फंक्शन है जो कि कैसा बिहेवियर रख रहा है, मैं आपसे बस इसे समझना चाह रहा हूँ। तो देखो भाई ध्यान से क्या कहना चाह रहा है वो। अगर इसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट देखा जाए तो सर ये तो एक पॉजिटिव वैल्यू है, तो क्या इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाल सकते हैं? डिस्क्रिमिनेंट क्या होगा भाई, बी स्क्वायर यानी कितना four minus four a c, so four into three कितना ट्वेल्व, और ये क्लियरली एक नेगेटिव वैल्यू है। आपको कुछ क्लिक कर रहा है, आपको क्लिक करना चाहिए कि सर सारी बातें छोड़ो, सिग्नम विग्नम को भी एक तरफ रखो आप, आप तो इस फंक्शन को, जिस फंक्शन का आप सिग्नम ले रहे हो उसका ग्राफ बनाओ। तो सर जैसे ही ए पॉजिटिव है, मतलब upward facing parabola, and the moment you realise कि दैट इसका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है, मतलब it has no real roots, मतलब एक्स एक्सिस को कभी इंटरसेक्ट ही नहीं करेगा, मतलब ये हमेशा एक अपवर्ड फेसिंग पैराबोला बनेगा। इसका मतलब आप समझ पा रहे हो, ये कभी जीरो भी नहीं हो रहा है, ये कभी भी जीरो भी नहीं हो रहा है, और ये हमेशा जीरो से क्या है बड़ा, जीरो से हमेशा ऊपर, ये हमेशा पॉजिटिव है। तो क्या आपको इसकी डेफिनेशन स्ट्राइक कर रही है? ऑल्दो इसकी रेंज तक हम पहुंच जाएंगे, पर क्या आपको इसकी डेफिनेशन स्ट्राइक कर रही है? मेरा बस आपसे कहना है कि ये जो पार्ट आपने लिखा है ये x की किसी भी वैल्यू के लिए ज़ीरो भी नहीं हो रहा है, नेगेटिव होना तो बहुत दूर की बात। तो क्या बहुत स्पष्ट लैंग्वेज में, अच्छा सर ये कैसे आप डिसाइड कर रहे हो? I hope आपको पता है, हम परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करके भी इसको सोच सकते थे अगर आपको ये बात स्ट्राइक नहीं कर रही है। जैसे कि क्या ये लिखा है x square minus two x है ना, थ्री को मैं क्या लिख लेता हूँ, थ्री को मैं लिख लेता हूँ वन प्लस टू। अब देखो ना, a square plus b square minus two a b, तो ये बन जाता है एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस टू। ये आपका अंदर वाला फंक्शन है जिसका आप सिग्नम लेने में अभी इंटरेस्टेड हो। तो सीधी सी बात है सर, इसकी मिनिमम वैल्यू टू होगी कब, जब एक्स वन होगा। I hope आप सुन रहे हो, जब एक्स आपका वन होगा तब उस केस में इसकी मिनिमम वैल्यू आपको क्या मिल रही होगी, टू। समझ पा रहे हो आप? वरना ये हमेशा टू से बड़ा ही होगा। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, जिस फंक्शन का आप सिग्नम लेना चाह रहे हो, क्या वो फंक्शन कभी ज़ीरो होता है? सवाल ही नहीं उठता। तो वो फंक्शन ना तो ज़ीरो होता है और नेगेटिव होने का तो सवाल खत्म हो चुका है। तो मैं कहना चाह रहा हूँ वो हमेशा ही पॉजिटिव है। और सिग्नम की डेफिनेशन क्या कहती है, अगर वो हमेशा पॉजिटिव ही है तो उसकी डेफिनेशन क्या होगी, mod of that function upon that function. अब वो पॉजिटिव ही है एक्स की सारी रियल वैल्यूज के लिए, तो पॉजिटिव अपॉन that same positive value will give you one. So did you all understand? इसकी रेंज क्या होगी, इसकी रेंज होगी वन। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ये समझाने की आपको कोशिश करता हूँ। ये फंक्शन हमेशा पॉजिटिव है तो इसका सिग्नम क्या होगा, इसका सिग्नम होगा दिस फंक्शन का मॉड अपॉन दिस फंक्शन. तो ये फंक्शन अगर हमेशा पॉजिटिव है तो इसका मॉड हमेशा आपको एक पॉजिटिव वैल्यू देगा और अपॉन में भी ये हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगा क्योंकि हमेशा पॉजिटिव है। तो something positive upon that same value will always give you one. तो जीरो या नेगेटिव बनने का सवाल ही नहीं उठता है। तो जीरो और माइनस वन नहीं आपको मिलेगा, आपको सिर्फ क्या मिलेगा, वन। यानी अगर आप इसका ग्राफ मुझसे बनवाएं तो मैं कहूँगा सर यहाँ कहीं आपका वन होगा, यहाँ कहीं आपका वन होगा, और ये हमेशा हमेशा, मतलब हमेशा का मतलब बिल्कुल हमेशा एक्स की सारी रियल वैल्यूज़ के लिए आप कोई सी भी वैल्यू चुन लें, आप कोई सी भी वैल्यू उठा लें, मतलब आप ज़ीरो ले लें, माइनस वन ले लें, माइनस टू ले लें, कुछ भी ले लें, ये हमेशा आपका वन होगा for all the values of x. मतलब आप एक्स की माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक सारी वैल्यूज़ लें, ये हमेशा पॉजिटिव है, तो इसका सिग्नम भी हमेशा वन होगा और इस फंक्शन की रेंज क्या होगी, वन। क्या अब आपके दिमाग में signum function digest हो रहा है और आप क्लियरली चीज़ें देख पा रहे हो कि signum function को लेकर चीज़ें कैसे सोची जानी है और उसे कैसे वर्कआउट करना है। हम आपको IIT-JEE Mains और JEE Advanced Mathematics की तैयारी करवा रहे हैं। बहुत कॉम्प्रहेंसिवली हम ये चीज़ें कर रहे हैं क्योंकि हम हर एक चीज़ बहुत ऑर्गेनाइज्ड मैनर में आपके लिए एग्जीक्यूट कर रहे हैं। कोऑर्डिनेट खत्म हो चुका है, कैलकुलस शुरू हो चुका है, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री प्लान है। बहुत स्ट्रैटेजिक आपकी प्रिपरेशन है, बस आपको प्रॉपरली लेक्चर्स देखने हैं, रेगुलरली, कंसिस्टेंटली न्यूमेरिकल्स एप्लीकेशंस को समझना है और मेरे ख्याल से इतना यकीनन तौर पर इस एग्जाम के लिए काफ़ी है। With that I believe we can culminate this lecture here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.